So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे OnePlus Device में Truecaller एप्लीकेशन जब आप इंस्टॉल करते बट आपको पेंडिंग का इशू आता है, पेंडिंग के आगे प्रोसेसिंग नहीं होती है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, जैसे कि हम यहाँ पे Truecaller ऐप को सर्च किए, इंस्टॉल पेंडिंग का जो इशू आता है, आ, इसके लिए आपको जाना होगा सबसे पहले सेटिंग्स में, देन आपको ऐप्स पे क्लिक करना होगा, ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करिए, देन आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना होगा प्ले। तो दो ऑप्शंस आपको शो करेंगे, गूगल प्ले सर्विसेज का एंड गूगल प्ले स्टोर का, ठीक है। इन दोनों पे आप लोग क्लिक करिए, देन आप इनके स्टोरेज पे जाए, सिंपल आप इनका डाटा क्लीन करें। डाटा क्लीन करने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। सो सिस्टम ऐप पे क्लिक करिए, सर्च बार पे क्लिक करें, यहाँ पे आपको डाउनलोड सर्च करना है, डाउनलोड मैनेजर पे क्लिक करिए, स्टोरेज पे क्लिक करें इसके, देन आप इसका भी डाटा क्लीन करें। मैं आपको फिर से रिपीट करूँगा, Google Play services, Google Play Store and download manager, इन तीनों का ही आप लोग डाटा क्लीन करें। डाटा क्लीन करने के बाद आपको रिस्टार्ट करना है अपने डिवाइस को। अब आप लोग Truecaller एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। पहले जो आपको पेंडिंग का इशू आ रहा था, अब ऐसा कोई भी इशू नहीं आएगा। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.